नमस्कार दोस्तों मैं रूपमतिवर्थे वपाल से और आपका स्वागत है मेरे चेनल रूपा ग्रीन गार्डन में दोस्तों आज कोई टॉपिक तो नहीं है लेकिन थोड़े से जो मेरे वेजिटेवल्स के जो फल आ गए हैं बस उसी को मैं शेयर करना चाहती हूँ तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताती हूँ कि मेरे गार्डन में कौन-कौन से वेजिटेवल्स से तयार हो गई है तो देखिए दोस्तों ये फलावर का कलर बहुत दी खुबसूरत लगता है और इस तरफ में भी पूरे फलावर खिल गए हमारे मोश्रोज के और ये भी किते अलग कलर कलर के हैं दोस्तों जब हम कोई प्लावर लगाते हैं चाए वेजिटेवल के हो चाए फलावर के हो और जब उसमें फलावर खिलते हैं या वेजिटेवल्स लगती है तो मारे मन को बहुत ही अच्छा लगता है पहले मैंने वेजिटेवल्स तो मैंने ज़्यादा उगाई नहीं थी ये देखिए कितना खुबशूरत लग रहा है गुलाव का कलर और एक और है मेरे पास में ये वाइट ये देखिए और ये पिंक वाला तो दोस्तो इस बार मैंने कुछ बेजिटेवल्स लगाई है और उसमें फ्रूट्स आ गए हैं तो मेरी खुशी कर ठिकाना नहीं है ये देखिए दोस्तो ये मिर्ची है और इसमें कितने सारे फ्लावर खिले हुए हैं और दोस्तो मैंने कुछ शिमला मिर्च भी लगाई थी शिमला मिर्च मैंने तोड ली है और ये देखिए ये एक मिर्ची ये मोटी वाली मिर्ची है और ये बेगन का है ये देखिए और दोस्तो अभी फ्लावर भी खिले हुए है और इसमें भी छोटे-छोटे बेगन आए हुए है ये देखिए इसमें भी ये बेगन खिला हुआ है और वाइट वाले बेगन भी है ये मैं अभी में तोड रही हुँ और दोस्तों ये टमाटर है ये देखिए इस प्लांट में ये देखिए अंदर की तरब भी है ये टमाटर और इसमें भी ये भी बहुत ही छोटा सा प्लांट है लेकिन इसमें भी टमाटर आए हुए हैं और दोस्तों ये देखिए बरवटी किते अच्छे से हो रही है बड़ी बड़ी हो गई है बरवटी तोड़ने लायक और इधर भी हो रही है ये और फ्लावर भी खिल रहे हैं ये छोटी-छोटी से बरवटीयां भी है और इस तरफ में भी ये देखिए ये और उपर तक के इ और यह दोस्तों यह आटे की बोरी है उसके अंदर है यह चार-पांच प्लांट है यह बरवटी के और इसी तरफ हमारी लोकी के भी है लोकी भी लगी हुई है यह देखिए यह इसकी मैंने 3G कटिंग की थी और इसमें देखिए उसके बाद कितने निकले हुए हैं यह देखि कितने लोकी बनी हुई है और फ्लावर भी खिल रहे हैं और इस तरफ में भी है यह लोकी और दोस्तों इसी में करेले का भी है करेले में भी फ्रूट्स बन गए हैं यह देखिए यह दिख रहोगा आपको यह लम्बा वाला करेला है और उस तरप में भी है मैं थोड़ा सा दिखाने पा रही हूँ और इसी में मेरे गिलकी की भी बेल आ गई है इसमें भी फ्लावर खिल रहे है तो दोस्तों यह थी कुछ हमारी बेजिटेवल्स जब हम कोई प्लांट लगाते हैं और बेजिटेवल्स आ जाती है तो हमको बहुत ही अच्छा लगता है मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों को कैसा लग रहा? कमेंट करके जरूर बताइए इसमें कोई जानकारी तो नहीं है, लेकिन बस यूही मेरा मन हुआ, तो मैंने वीडियो बना लिया है, तो धन्यवाद दोस्तों, और इस तरफ में ये भिंडी है, मैंने अभी तोड़ी है भिंडी इसमें से, ये तीन-चार प्लांट है मेरे भिंडी के, तो दोस्तों वीडिय पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद